नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI Foundation Classes में। तो यहाँ पे देखिए UPPCL TG-2 का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी एग्ज़ाम डेट को लेकर एक नोटिस वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कहना है कि ये नोटिस Fake है, कई ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिनका ये मानना है कि ये एग्ज़ाम डेट बिल्कुल सही है और ये Notice Real है। तो क्या है करेक्ट जानकारी वो जो है इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पे देखिए 18 अक्टूबर 2023 का ये नोटिस है, यूपीपीसीएल की ओर से जो है ये जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि Uttar Pradesh power corporation limited Shakti Bhavan 14 Ashok Marg Lucknow के कार्यालय पत्रांक दिनांक 13 अक्टूबर 2023 के अनुपालना में सेवा आयोग उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन तकनीशियन विद्युत के पदों पर सीधी भर्ती के माध्यम से चयन प्रक्रिया के अंतर्गत दिनांक 3, 7, 8, 9, 10, 17 को नवंबर 2023 को आयोजित की जाने वाली कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट परीक्षा को सफलतापूर्वक संपन्न कराने हेतु संलग्न सूची के अनुसार अधिकारियों को कार्यवेक्षक के रूप में एतद द्वारा नामित किया जाता है। तो यहाँ पे जो है एग्ज़ाम डेट आपकी ये बताई गई है और इस नोटिस के माध्यम से जो भी अधिकारी किसी एग्ज़ाम सेंटर पे चयनित किए गए हैं पर्यवेक्षक के रूप में, इन्विजिलेटर जिसे हम बोलते हैं इन्विजिलेटर, राइट, आपको पता होगा, इस कोई भी एग्ज़ाम आपने दिया होगा तो पर्टिकुलर किसी भी एक एग्ज़ाम सेंटर का पर्यवेक्षक होता है, ठीक है। उस पर्यवेक्षक को चयन करने के रूप में जो है ये लिस्ट यहाँ पे जारी की गई है। तो देखिए यार, यहाँ पे इस नोटिस को देखकर मुझे नहीं लगता है कि ये नोटिस Fake है। ये नोटिस जो है 99.99% चांसेस हैं कि ये Notice Real है और ये आपकी एग्ज़ाम डेट जो है बिल्कुल रियल रहने वाली है। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो UPPCL TG-2 exam का फॉर्म भरे थे और एग्ज़ाम देने वाले हैं, वो सभी जो है इन एग्ज़ाम डेट्स को सीरियसली लें और उसके अकॉर्डिंग जो है आपकी जो प्रिपरेशन है उसकी स्पीड को आप लोग बढ़ा दें ताकि इस वैकेंसी का बेनिफिट आप लोगों को मिल सके। और पहले भी देखिए मैंने वीडियोस के माध्यम से बताया था कि एग्ज़ाम डेट जो भी आ रही है, जो भी आपको लग रहा है, जो भी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है, उसके अकॉर्डिंग आप लोग मूड बनाने की कोशिश करें। आप ये ना सोचें किसी भी चीज़ को लेकर कि यार Fake है। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ लाइफ में रियल आती है और उनको हम Fake समझकर जो है गवा देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना समझे। यहाँ पे ये रियल अपडेट हो सकती है पूरे पूरे, ज़्यादा चांसेस, ज़्यादा प्रायोरिटी जो है वो तो रियल होने की है। आप इसको बिल्कुल भी फेक ना समझें और इसके अकॉर्डिंग तैयारी करें। अगर बाई चांस मान लो ये फेक निकलता भी है तो भी क्या दिक्कत है यार, आप लोगों की तो तैयारी हो रही है ना, तो बिल्कुल पॉजिटिव रहें, सकारात्मक रहें। और देखो यार दो तीन दिन के अंदर आपको पता भी चल जाएगा, आपके जो एडमिट कार्ड है वो कहीं ना कहीं जारी हो जाएंगे। तो आप लोग जो है बिल्कुल बढ़िया से अपने आप को प्रिपेयर करते रहें। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।